हलो फ्रेंड्स मैं दानियाल स्वागत करता हूँ आपका किडो कोडर में फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम लोग परेंगे कि डेटा मोडल कितने तरह क्यों होते हैं सारे मोडल को बड़ी बारिकी से समझेंगे और आपको समझाने की कोशिस करेंगे तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर हम data model की बात करें तो data model हमारा होता है कि किसी database का जो structure होता है उसी को हम क्या बोलते है data model बोलते है data model में क्या होता है कि जो आपके data database में store है और उस data की बीच में क्या relationship है उसको भी बताता है हमारा क्या data model data model हमारा basically तीन तरह का होता है hierarchical model, relational model और एक network model होता है अगर हम definition की बात करें तो definition है मेरा the structure of database is called data model जो database का structure होता है उसी को हम क्या बोलते है data model बोलते है data model is used to describe the data, data को describe करने के लिए use किया जाता है and their relationship among them और उस data के 20 में क्या relationship है उसको बताने के लिए use किया जाता है data models की बात करें तो तीन तरह का होता है hierarchical, relational और network एक एक करके हम तीनों को परेंगे सबसे पहले देखते हैं कि hierarchical database data model क्या होता है the data model represents database as tree structure, जो data को और database को tree structure के form में represent करता है उसको हम क्या बोलते है, hierarchical data model बोलते है in this data model, data are organized as records and the records are stored from top to bottom as a tree इसमें क्या होता है, जो data है हमारा वो record की तरह organized किया जाता है और एक tree के form में, मतलब parents और child के form में data को क्या किया जाता है रिप्रिजेंट किया जाता है, there is a parent and child relationship among the various levels हर level में क्या होता है, यहां child और parents का relationship होता है और जो highest हमारा होता है, record उसको हम क्या बोलते है, root बोलते है तो यह हमारा देखिए, hierarchical database का model है, animals मैंने example पे लिए है और animals को हम माल लेते हैं क्या कि यह parents है और fish और mammals क्या है, child है तो जो यह मेरा parents है, जो root उसको हम root बोलते हैं और यह fish हमारा है, fish दो तरह का, marine है, fresh water है और एक mammals हमारे cat और dog तो यह जो उपर वाला है, वो level 1 कहलाता है, और नीचे वाला मेरा level 2 और सबसे नीचे वाला level 3 कहलाता है देख रहे हैं, आपको एकदम tree के structure में क्या हो रहा है, हमारा data इसमें arrange हो रहा है, database में इसी structure को हम क्या बोलते है, hierarchical data model बोलते है ठीक है, अब हम इसके advantage के बारे में परते हैं और disadvantage के बारे में परते हैं कि hierarchical model का advantage क्या होता है और disadvantage क्या होता है hierarchical model समझने के बाद, अब हम hierarchical model के advantage और disadvantage को देखने जा रहे हैं तो advantage की बात करें, तो तीन इसके main advantage है जैसे simplicity है, data integrity है और efficiency है अगर हम simplicity की बात करें तो इसका जो design होता है वो बहुत simple होता है और उसके बीच में जो relationship होता है वो भी बहुत आसान होता है अगर हम data integrity की बात करें तो होता है क्या है कि ये middle जो हमारा based होता है किसवर और चाहिआ पर बीज़ दोता है और चाहिट यह अता हमारा अल्वेश को रिफरेंस करता है पारीनश को रिफरेंस करता है इसको क्या बोलते हैं डेटा इंटीघ्रिटी वी बोलते हैं अगर हम एufficiency की बात करें यह यह डेटा-बेस मोडल जो हमारा वह बहुत इफिसेंट है ठीक है क्यों इफिसेंट है इस मोडल is more efficient when the database contain large number of one to many relationship अब यह efficient इसलिए है क्योंकि जो relationship होता है अगर हम family का example ले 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 तो उसमें relationship कितना बड़ा से बड़ा होता है तो उसको भी अराम से यह क्या करता है access कर लेता डेटा में और अराम से काम कर लेता है इसके लिए हमारा यह क्या है efficient है अगर हम disadvantage की बात करें तो the designer should have good knowledge in the implementation of this model designer को अच्छा knowledge होना चीए hierarchical model को implement करने के लिए इसका maintenance होता है वह बहुत difficult होता है और programming भी जो होता है इसका बहुत जादा complex होता है तो यह तीन इसके disadvantage थे और यह तीन advantage थे अब हम बात करेंगे relational data model क्या है उसके बारे में जानेंगे तो चलिए relational data model पढ़ने के बाद अब हम लोग देखना है relational data model क्या होता है इस model represent the database as a collection of relation यह model क्या करता है रिप्रेजेंट करता है database को relationship की तरह each relation is a table with rows and column जतने भी relation होता है वो क्या होता है आपको rows and column के form में होता है table representations enable the user to understand the contents of the database table का जो representation होता है वो users को enable करता है कि आप उसको समझ लिजिए database के content को समझने में असानी देता है ठीक है यूजर के रिदाबेस देटा बैस using simple जो users को क्यों क्यों देना है तो वह अराम से कोई भी simple language का क्यों क्यों के क्योंके दे सकता है relational database नाम सुनके पता चलता है कि relation वाला जो data और ठोन्होंगा database होगा उसको जो heading है वो हमारा क्या कहलाता है या तो field कहलाएगा या attribute कहलाएगा या फिर उसको हम columns भी बोल सकते हैं और उसके अंदर जो मैंने data store किया है age store किया department store किया name store किया role number store किया यह सारे चीज़ को हम क्या बोलते है है या तो record बोलेंगे या तपन भोलेंगे या फिर रौज बोलेंगे टपन क्या होता है टपन ओता है each row of data in the table मैं इस ओन के इस नोवन टपन समझेर ना गया जो भी हमारे में data store है उसी का मिक्जांद बोलते हैं या रिकॉर्ड बोलते हैं या फिर रॉज बोलते हैं यह हमारा था रिलेशनल डेटाबेस मोडल अब हम परते हैं कि नेटवर्क डेटा मोडल हमारा क्या होता है तो हिरारिकल और रिलेशनल डेटा मोडल पढ़ने के बाद अब हम परते हैं कि नेटवर्क डेटा मोडल हमारा क्या होता है Network data model की बात करें तो इसmodern डेटा बैस और गराप यह डेटाभेशकों गराफ की तरहरा र्येपरेजेंट करता है इसमें क्या है हमारे नौट सोते हैं करांअ हमारा नोर्च की तरह रिकॉर्च ऑफ होता है इ Pac-P दूसरे से connected होगा किसी relationship के basis ठीक है the relationship between records are done by the means of set type relationship जो होगा notes के बीच में वो किसके द्वारा क्या जाएगा mean of set type के द्वारा क्या जाएगा अब आप सवाल करेंगे कि set type क्या होता है सर तो set type देखिए it is the description of one to many यह क्या होता description होता relationship का एक से many के साथ किसी एक का एक से ज्यादा लोगों के साथ relationship among two records ठीक है दो record में एक से ज्यादा वहापी क्या होगा हमारा relationship होगा उसकी क्या बोलते हैं set type बोलते हैं इस set type defines as three elements हर set type के पास तीन element होगा वो कौन-कौन सा element होगा उसका name सबसे पहले honor उसका उसके बाद और क्या होगा उसका member यह तीन चीज़ होगा तीन definition होगा हर set type में क्या क्या होगा name होगा honor होगा और हमारा यह मैंने एक छोटा सा graph लिया है यह हमारा स्टोर से यह customers manager salesman items orders यह क्या हमारा यह सारा nodes है और इसी के बीच में देखिया आप मैंने relationship बनाया है जैसे store का relationship customer के साथ भी होगा manager के साथ भी होगा और salesman के साथ भी होगा इसी तरह से customer का relationship order से होगा manager का relationship order से होगा और salesman का relation item purchasing करने से भी होगा और order से भी होगा तो यह हमारा क्या था relationship था graph की तरह और इसी को हर एक इसको क्या बोलते हैं node बोलते हैं क्या सारी चीज मैंने आपको बता दी आई होप आपको समझ में आ गया होगा मिलते हैं आप से अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ subscribe now and press the bell icon never miss an update